एलो फ्रेंब्स, स्वागत आपका life I स्टड़ी पर और आज का जो टोपीक होगा हमाना यह होगा मैंसुरेशन, टोपिक का नां क्या होगा? मैंसुरेशन मैंस रेशन का मतब अप सभी जानते हैं छेत्र मिति ठीक है और ये एडवांस का टोपिक है जो की बहुत ही टिबिकल माना जाता है और बच्चों को अक्सर इसके जप्टर्टी कुस्चिन में बहुत प्रोब्लम आती है तो मैं कोईस करूँगा आप लोगों को बिल्कुल नीचे के इस्तर से उचाई तक बताने की ठीक है बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करूगा और बिल्कुल उपर तक बताने की पूरी पूरी इतनी मेरी चंता है आपको मैं समझाऊँगा ठीक चलिए देखते हैं मेरा बताने का तरीका क्या रहेगा? हम पढ़ेंगे सबसे पहले गणाख वै गण गणाख और गण को हम एक साथ study करेंगे उसके बाद बेलन और संकु को एक साथ पढ़ें, कंबाइं इसके बाद गोला और उरत इन दो डवेक साथ पढ़ेंगे जितने formula हैं इनकी और जितने terms हैं वो सभी को समझते उचलेगे एक-एक terms को, एक-एक formula को कैसे बना, क्या चीज क्या होती है, ठीक है, तॉड़द surface area, कबड़ surface area, क्या होता है, यह सब की जम किलेब करेगे, धीरे धीरे क्योंकि questions में क्या होगा, जब तक आपको सब्दों का मतलब नहीं पता होगा तो आप questions बनाने में उलट जाएंगे और अच्छे से नहीं कर पाएंगे, तो सबसे पहले एक-एक चीज़ी को समझेंगे, अब देखिए, ज्यादा time में लेते हैं, मैं start करता हूँ, ठीक है? देखो, सबसे पहले में बात करूँगा, क्युबोइड की, ठीक है? आप सभी को जैसे पता है कि क्युबोइड में कितने हमारे face होंगे, क्युबोइड में faces कितने होंगे हमारे, 6, 6 face होते हैं, किस तरह हैं? देखिए, एक बार आपको दिखा दूँ, जैजर मेरे आद में ये duster है, ये duster है, इसके कितने face हैं? देखिए जान से, एक ये सामने वाला, और एक इसके रस्ट पीछे, दो, एक ये उपर वाला, 3, और एक इसके नीचे, 4, और एक ये side वाला, 5, और एक ये 6, एक पीछे वाला, 2, उपर वाला, 3, नीचे वाला, 4, side वाला, 5, और ये 6, थिट, तो इसके कितने face होंगे हमारे, चीख यह हैं तो अब देखो इसकी एक पॉइंट तो यह हो गया हमारा दूसरा पॉइंट क्या है इसका हर एक फेस जैसे हैंसे सामने वाला फेस आप लोग देख रहे हैं अब देखें आपको अच्छे ते समझा दूं ये, ये मैंने एक क्यों लिया है, ये फेस इसका, ये वाला फेस, चाहिए ये फेस हो, ये फेस हो, या फिर ये फेस हो, ठीक, इसका हर एक फेस अपने आप में क्या होगा, एक आयत होता है, क्या होता है, आयत, हर फेस, अपने आपने क्या होगा, आयत होगा, रेक्टेंगल हो ठीक, अब देखिए, 6 face होई total, अब हर एक face क्या होगा, अपने आतमे एक आयत होगा, क्या होगा एक आयत, अगर मैं बात करूँ इसमें, Seals कितने होंगे, तीसरा point, Seals, Seals कितने होंगे इसमें, 12 Seals होंगे, Seals कितने होंगे इसमें, एक बार गिल लेते हैं, जैसे आप अभी फिला जिस रूम में बैठे हैं, उसके corner सो आप देखिए, कितने होंगे, देखिए, मैं जैसे रूम में हूँ, मैं इबर count करता हूँ, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ होंगे, बार नहीं होंगे, कितने होंगे, आठ होंगे, और, टोटल इसमें कितनी lines होंगे, देखिए, एक, दो, देखिए, इस लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, और ये बार, तो टोटल line कितनी होंगे इसमें, कोर बोल सकते हैं, कोर, कोर कितनी होगे टोटल, कोर कितनी होगे इसमें, बार, क्या होगी कोर? बार होगी, अब देखिए, ये चीज़े आप साथ-साथ मोट कर लें, वीडियो और को रोग करके, फिर एक एक चीज़ आप किदर करूँगा, अब देखिए, मैं इसको यह 2H into L plus B दूसरा फोर्मुला है संपूर्ण प्रस्ट 2LB, BH, HL और तीसरा फोर्मुला है आयताल अब देखी मैं बारी-बारी से एक-एक फोर्मुले पर बात करूँगा सबसे पहले बात करूँगा मैं हमारे संपूर्ण प्रस्ट की सबसे पहले बात करूँगा किसकी? टोटल सर्फेस एरिया सबसे पहले बात करूँगा टोटल सर्फेस एरिया इसे हिंदी में हम बोलते हैं संपूर्ण प्रस्ट क्या बोलेंगे? संपूर्ण प्रस्ट हिंदी में बोलेंगे से हम संपुन प्रस्ट संपुन प्रस्ट कैसे निकालेगे बहुत ध्यान से समझने वाली बात है इसमें कितने फेस है 6 हर एक फेस क्या है अपने अपमे आयत है हमने पहली गफ्षाव में आयत का 6 तरफल निकालने का फॉर्मुला पढ़ा था अगर ये L है और ये इसकी मोटाई B है तो इसका छेतरफन क्या हो जाएगा L इंटू B लंबाई गुना इसकी चोड़ाई बोल सकते हैं इसकी मोटाई बोल सकते हैं L इंटू B छेतरफन निकल जाएगा अब हमारे पास ऐसे ऐसे 6 फेस हैं ठीक है? अब मेरी बात ध्यान से समझने की कोशिश की लिए देखिए मैं आपको practical करके दिखाता हूँ देखिए पहले से मैंने सब कुछ set किया हुआ कि आपको कैसे करे समझाना है देखिए पहले आप ये side देखिए देख पा रहे आप लोगो देखिए मैं इस face की बात करता हूँ इस face की अब देखना यहाँ पे अगर ये L है ये क्या है L लंबाई ये क्या है लंबाई और ये क्या है इसकी मोटाई क्या है इसकी मोटाई जान दीजिए ये L है और ये क्या है इसकी मोटाई तो L इंटू B L into B क्या बजाएगा इसकी नीचे वाले तो फेस है L into B इस देखिए L into B इस वाले आयत की जो यह आयत यहाँ पे नीचे बना हुआ है इस वाले आयत का मुझे तफल निकालना हो तो मैंने यह जो लंबाई है नीचे वाले की लंबाई L ही होगी इतनी ही होगी इसकी लंबाई और इसकी मोटाई तो यह एक हिस्से का हमारे पास कह जाएगा चेतर फल आजाएगा एक आयत का एक आयत का हिस्त फल कितना होगा L B L B होगा अब इस उपर वाले फेस का भी सेम चेतर फल होगा जितना नीचे होगा उतना ही ऊपर होगा ठीक, ध्यान समझिए एक बाव ओब बताता हूँ ये L है, इसकी लंबाई ये इसकी मोटाई, B तो L into B जो नीचे वाला फेस है नीचे वाला जो पायत है इसका शित्वन निकल जाएगा L into B जितना नीचे वाले का होगा सेम L B, L B L B ही उपर वाले का होगा तो अब देखिए जो नीचे वाला फेस है इसका एरिया कितना है हमारे पास L B और जस्ट इसके उपर वाला फेस इसका भी कितना है हमारे पास L B किलियर है? अब देखिए अब मैं बात करता हूँ इस सामने वाले फेस की ये इसकी मोटाई है देख पा रहे हैं थोड़ा सा ओर आए करता हूँ ये इसकी क्या है मोटाई और ये इसकी क्या है हाइट ये क्या हाइट देखिए ये हाइट कैसे हो गई यह height कैसे होगी, क्योंकि हम vertical इसको ले रहे हैं ऐसे, क्या ले रहे है, वर्टिकल, पर यह सीधा उर्ध वादर जो होगी, यह क्या होगी इसकी height, तो b into h, इस फेस का चेतरफल इस वाले फेस का इस वाले आयत का बी इंटु एच क्या हो जाएगा इसका चेतरफल जितना इसका होगा बी एच उतना ही इसके जो पीछे है बी एच ये देज लिए इसका भी कितना होगा बी एच बी एच और बी एच तो इसमें VH प्रलस VH ठीक है? अब हमारे पास कौन सा फेस बच गया है? अब हमारे पास बचा साइड वाला फेस कौन साइड वाला फेस? देखिए उपर ले चुके, नीचे ले चुके आगे ले चुके और पीचे से ले चुके अब देखिए जो साइड वाला फेस है इसकी लंबाई L, देखिए इसकी लंबाई कितनी है? L और इसकी हाइड कितनी है? H L इन्टू H L इन्टू H ठीक? LH इसके पीछे वाले फेस की देखिए L इन्टू H L इन्टू H, तो LH और ये भी LH, जो ही कितना लाएगा, यहां घ्रान से देखे, LH plus LH, खिक, अब देखी, LB, LB, 2LB, BH, BH, 2BH, और LH, LH, 2LH, यहां से 2, 2, 2, 2, 2, 2 सब जगे से कोमन आ सकता है, पर क्या बच जएगा, LB into BH plus LH, जिक, ए, LH, तो यह आपका इस तरह से आलाता है, total surface area, संपूर्ण प्रष्ट का मतलब क्या है, कि इसके जितने भी प्रष्ट हैं, प्रष्ट नमबर 1, प्रष्ट नमबर 2, प्रष्ट नमबर 3, प्रष्ट नमबर 4, प्रष्ट नमबर 5 और प्रष्ट नमबर 6, इसके बन सकते हैं, उन सबका area में जोड देना निकाल के, उन सबका area का कर देंगा, एक साथ जोड देंगे, तो तगी तो संपूर्ण निकलेगा, संपूर्ण का मतलब कुछ नहीं छोड़ना, सबको एक साथ जोड देना है, निकाल करके, तो इस तरह से हमारे पास total surface area निकल वक्र प्रस्ट, अब देखते हैं इसका हम वक्र प्रस्ट, चैनल बात करते हैं, वक्र प्रस्ट को क्या बोलते हैं, वक्र प्रस्ट कर्ड सर्फेस एरिया, अब देखिए वक्र प्रस्ट हमेशा, हमेशा वक्र प्रस्ट निकालने के जब दिबात होगी, तो वक्र प्रस्ट एक परस्ट में क्या करेंगा देखिए वक्रपरस्ट और सम्पून परस्ट में बहुत इसाए वक्रप्रष्ट शेतरफ़क उद्द किजिए तो सम्पून च्हेतरफ़क है या कुल शेतरफ़क है Well app मतलब होगा टोटल सर्फेस एरिया, क्या मतलब होगा टोटल सर्फेस एरिया, और अगर कहें वक्रप्रस्ट, वक्रप्रस्ट का मतलब है कार्ड सर्फेस एरिया, अब इसका मतलब समझते हैं क्या होता है और निकलेगा कैसे, देखी, अभी मैंने आपको इन छे की छे साइड क निकाल के बताया था, टोटर जोड के निखाया था, 2LV, BX, HL हमारा आया था, अब देखें, जब कर्ड सर्फेस की बात होगे, इसकी कर्ड सर्फेस, तो कर्ड सर्फेस में हम क्या करेंगे, नीचे वाला जो है, इसको छोड़ देंगे, जो ये नीचे वाला है, इसको तो आप देखे करें आपर नीचे वाला चोड़ देंगे तो नीचे वाला क्या है हमारा देखिए फोर्मुला हमारा क्या था एक बार देखते हैं यह फोर्मुला था हमारा वक्रपस था इसको ओपन करके लेखते हैं यह है 2HL प्लस 2HB अब देखिए नीचे वाला जो हमने शुरुवात में लिया था अपना इसको जड़ा मैं एक बार एजस्ट कर लेता हमने किस तरह से लिया था देखिए ऐसे लिया था यहाँ पे B था यहाँ पे क्या था B और यहाँ पे क्या था L यहाँ पे L था और यहाँ पे क्या था B तो L भी छोड़ देंगे नीचे वाला L भी छोड़ दिया और उपर वाला भी क्या है हमारा L B उपर वाला भी देखिए ये देखिए ये तो नीचे है अब ये जो उपर वाला ये कहां जाएगा देखिए ध्यान से दिया जाएगा यहां पे ये देखिए, L, B, LB छोड़ दिया और उपर वाला ये L और ये B तो LB, LB छोड़ देंगे इसमें से, LB, LB छोड़ देंगे तो LB वाला यहां पर हमारा पार्ट है भी नहीं ठीक, LB वाला हमारे यहां पर पार्ट है भी नहीं हमने क्या आपना था एक बार लिग के बताता हूं अभी हमने TSA निकाला था उसमें था 2LB, 2BH और 2HL ये था तो मैं कहा रहा हूं बार-बार कि नीचे वाला और उपर वाला आधार वाला और सबसे टोप वाला छोड़ देंगे चोड़ देंगे चोड़ने के बाब जो बचेगा वही हमारा हो जाएगा até's cut CJ s तो जब कहीरा की बात होगी तो वो हमारा क्या होगा नीचे वाला और उपर वाला छोड़ देंगे तो या निकल जाए güzel s ज्यान में एक curved surface area में नीचे वाला उपर छोड़ देंगे ये हमारा संपूर्ण प्रस्थेतफल नहीं होता संपूर्ण प्रस्थेतफल का मतलब क्या है कि उसमें हर face का छेतफल निकालेंगे और add कर देंगे ठीक है हर face का निकालेंगे और add कर देंगे चलिए इतना clear आप आयतन मतलब volume आयतन का मतलब क्या है volume अब आयतन का मतलब क्या होता है लिखा मैंने इस्थान घेरना कोई भी वस्तू है अगर वो इस्थान घेर रही है तो इसका मतलब उसके पास कुछ ना कुछ आयतन जरूर है कोई भी वस्तू है अगर वो आयतन घेरती है मतलब इस्थान गेरती रहे तो उसके पास अपना क्या होगा आयतन जरूर होगा अब देखिए जो हमने यह चीज देखी अब यह इस तरह से ठीक है? ऐसे यह देखिए इसके पास अगर मैंसे कही पर ऐसे रख दियो मैंने ऐसे रख दिया उसको ठीक तो इसने कितना इस्थान गेरा? इसने कितना इस्थान गेरा? इसने हर तरफ से इतना यह जो है यहां से लेकर यह पूरा ठीक फिर इस साइड का इतना यानिके इस साइड से इतना और इस साइड से भी इसने कितना इस्थान गेर लिया और पीछे से भी क्या कैसे इतना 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 इसका LBH, कि देन है, एक-एक टर्म समझिए, शुरुवात, धीमी रहेगी, फिर बाद में थोड़ा थोड़ा हमी ग्रोग करजएंगे, ठीक है LBH, तो यह तो था हमारा QWILE के बारे में, क्या था QWILE के बारे में? आभी मैंने क्या बताया, 6-8 होंगे इसकी, 6-8 होंगे, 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 6-8 होंग क्यूब में, जैसे एक क्यूब बना हुआ है. इसी को देख लेते हैं, क्यूब क्या होगा? इसका हर एक फेस, जैसे सामने वाला फेस है, इसका हर एक फेस, इसका हर एक फेस अपने आपने क्या होगा? represented एक स्क्वायर होगा, क्या होगा, एक स्क्वायर होगा, तो देखिए, इसका जो हर एक फेस होगा, वो अपने आप में क्या होगा, एक स्क्वायर होगा, मैं एक फेस इसका अलग बना लिए यह देखिए, एक फेस मैंने क्या किया, इसका अलग बना लिया, और स्क्वायर में कि सारी जो बुझाएं वहान मैंbal होती हैं सारि जो बुझाएं हैं इक放心 होती हैं कि सारी डाओं मैं एकोल होती अब इखी अभी हमने क्या अव्न की आईट का च्छे तरफ़ निकाला आद 15微 हम मतलब आयत के स्फॉयर का स्फॉयर निकालते हैं देखिये यह कि एक назад कि यह ब neurolog की कि आया चैसे यह रेते हैं इसका स्फॉयर र्लंभाइ कि है और मोटा या चोड़ाइ भी जो फिलिए ऋ इसकी ए तो इसका area आ जाएगा a², यह एक face का area है, कितने face का area का जाएगा आपका a², ठिक, अब देखिए, इसमें total कितने face हैं, इसमें total कितने face हैं, 6, इसमें भी 6 face होंगे, एक सामने वाला, एक उस face पीशे वाला, एक दो, तीन, चार, पांच और एक 6, भी सामने वाला एक पीशे वाला दो, तीन, उपर, चार, नीचे, पांच दाएग, बाएग, 6, पूरे 6 face होंगे, तो हर एक face का, क्योंकि हर एक face बराबर है, जितना ही यह है, उतना ही पीछे वाला, उतना ही उपर वाला, उतना ही नीचे वाला, दाएग, बाएग वाला, सार एक face समान हैं, तो इसका मतलब पहले फेस का A², दूसरे फेस का A², तीसरे फेस का A², चोथे कावी, और पांच इनुने कावी, और छटे कावी. गभाने सब का A², तो A A A 6 बार जुड़ेगा, कितना जायगा? 6a², कितना जायगा? 6a². इसका जो टोटल सर्फेस एरिया होगा, देखे टोटल सर्फेस एरिया की बात कर रहा हूं, टोटल सर्फेस एरिया का मतलब है कुछ नहीं छोड़ना, आगे वाले साइड, पीछे वाले साइड, उपर वाले साइड, नीचे वाले साइड, दाएं वाले साइड और बाएं वाल लागम जोड लेने, क्लिया है? अब देखिए, हम देखते हैं क्यूब का curved surface एलिया, क्या देखते हैं? क्यूब का वक्र प्रस्ट, वक्र प्रस्ट, वह क्या था भी हमारा संपोर परस्ट? अब देखिए, वक्र परस्ट निकालना है, मैंने अभी पिछले आयत के बारे में बताये था, मतलब की बोईड के बारे में बताये था, कि नीचे का छोड़ देंगे, और ऊपर का छोड़ देंगे, नीचे का एरिया और ऊपर का एरिया छोड़ देंगे, अब देखे ध्यान से, अभी मैंने क्या बताये था, A sq. A sq., A sq. A sq., A sq. और. A sq. और. A sq. 6 फेस थे घंब में, अब नीचे वाला नहीं count करना, ना उपर वाला count करना, तो नीचे वाला का भी A², उपर वाले का भी A², तो नीचे वाले को भी अटा देंगे, उपर वाले का भी निकाल देंगे, तो मतलब क्या होगा, A² नीचे वाला, A² उपर वाला कट जाएगा, मतलब हट जाएगा, तो यहां से इसको अटा देंगे, तो इसका मतलब इसमें से कि हम ya2 और ya2 , एहां से बता देंगे , तो हमारे पास , eek , 2 , 3 , 4 , 4 a2 , क्या ? 4 a2 , हमारे पास , इसका कहले आएगा , curved surface area , curved surface area , ना उपर का न नीक्षे का कोई नही लेना , तो curved surface area상을 हमारे पास , तो यह आप समझ गए होगे, ठीक, अब मैं इसको उटाता हूँ, अब देखिए, इसका item देखते हैं, क्या देखते हैं इसका item, अभी हमने item निकाला था है, L, B and H, ठीक है? अब एक बार ध्यांग दीजीया, अगर मैं इसको लंबाई बोल दू, इसको क्या बोल दूप, भीःज़ ठीक, लंबाई बोल देता हूँ, इसको क्या बोल देता हू मोटाई और इसको क्या मूदा अमें Hight, क्या मूदेथ हो इसको हैब आब आक द्यान दीजिए, ge daan से देखने वाली बात है कि इसको कoter मदले कि यह ekt यह क्यूब है क्या है कीया है क्यसी क्यूब क्या होें सम्क्यूब इसकर लंबाई है कि इसकर बात लेशाद है यह है, तो यह भी A तो लंबाई भी A मोटाई भी A और उचाई भी A तो इसमें हर चीज ए, ए, ए है तो देट मींज A into A into A एक पावर, एक पावर, एक पावर टोटल कितने पावर? तीन, तो यह आजाएगी हमारे पास एक पाव तीन, तो इस तरह से हम کیूब का वॉल्यूम ही निकाल सकते हैं हम क्यूब का निकाल सकते हैं वॉल्यूम निकाल सकते हैं ठीक है? ठीक है? सुरू से लेकर लाश्ट तक व्यूडियो को एक बार और देखो अगर आपको समझ नहीं आया कि देर हो जाएगा, खुद का दिमाग भी चलाना पड़ेगा, तो ये हम निकाल सकते हैं, ठीक, तो मैंने बात की, वक्तर प्रस्ट, संपूर प्रस्ट और आयतन, आयतन जो चीज स्थान घेरेगी, वो अपना आयतन जरूर रखेगी, कुछ ना पुचाएतन, जरूर रोगा, अगर वो इस थान घेरती है, तो, चलिए, अब देखिए, ये हमारा था, क्यूब और क्यूबएड एक साथ, क्यूब और क्यूबएड एक साथ, नेक्स हम पड़ेंगे बेलन और संकूब एक साथ, फिर नेक्स पड़ेंगे, गोला और वृत एक साथ, तो आज के लिए बच इतना ही, एक बाई इसको आप अच्छे समझ लीजिए, टर्मोलोजी क्या है, हर चीज का मैं एक एक मतलब आपको बताने कोई स्कोरूगा, ताकि आपको कोई भी कंजिजन ना रहे, चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में, कैसा लगा वीडियो आपको कमेंट करेंगे ज़रूर बताएं, लाइक और डिसलाइक वो सब चीज आपके हाथ में है, चलिए मिलते हैं, आपका दिन सूप रहे,